हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आज हम करेंगे in one shot revision of triangles. Class 10th CBSE के हिसाब से पूरा इसको कंप्लीट किया जाएगा ट्रायंगल्स चैप्टर को, ठीक है, with PYQs, previous year questions भी यहाँ पर किए जाएँगे। 100% फ्री ऑफ कॉस्ट ये आपकी लेक्चर क्लासेस चल रही है नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ की। आपको करना है सिर्फ और सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब अगर आप नए हैं। पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगे तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चलो तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के, है ना। ट्रायंगल्स क्या क्या पढ़ेंगे ट्रायंगल चैप्टर में? सबसे पहले कि भैया ट्रायंगल्स होते क्या है ना, और congruency of triangle, congruent figures क्या होते हैं, ये जो आपने नाइन्थ में पढ़ा था इसका रिवीजन भी करेंगे अपन कॉन्ग्रुएंट फिगर्स का। फिर उसके बाद यहाँ से आपका टेंथ चालू होगा कि सिमिलर फिगर क्या होते हैं, सिमिलर ट्रायंगल कैसे प्रूव करते हैं, क्या क्या क्राइटेरियाज हैं, एरिया ऑफ सिमिलर ट्रायंगल ये आपके सिलेबस से हट चुका है, तो ये मैंने मेन क्लासेस में समर वाले में पढ़ाया था, लेकिन अभी मैं इसको यहाँ पर रिवाइज नहीं कराऊँगा। लास्ट में पाइथागोरस थ्योरम जो आप बचपन से करते आ रहे हैं, है ना, तो बेसिकली अपन को पढ़ना यही है कि सिमिलर ट्रायंगल क्या होते हैं, उनकी प्रॉपर्टी और क्राइटेरिया फॉर सिमिलर ट्रायंगल। बहुत ही ज्यादा छोटा सा चैप्टर है, लेकिन हाँ इस चैप्टर में आपके इजी, मीडियम, हार्ड कैसे भी क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं, बहुत इजी, मीडियम या बहुत हार्ड क्वेश्चन भी बनाए जा सकते हैं, है ना। तो आपके ब्रेन के ऊपर आप भाई कितना सोच सकते हो, क्या लगा सकते हो, पूरा लाइंस एंड एंगल से लेकर के हर चीज यहाँ पर यूज आएगा। क्लास नाइन्थ में पढ़े थे lines and angles, alternate interior angle, co interior angle, vertically opposite angle, है ना, linear pair of angles, supplementary angles, complementary angles, सब पता होना चाहिए, पूरी प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए, क्वाड्रिलेटरल की प्रॉपर्टी, स्क्वायर की, रोम्बस की, सर, सब चीज की, है ना। ट्रेपेजियम की तो खैर कोई प्रॉपर्टी होती ही नहीं है, पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टीज, स्क्वायर, रेक्टेंगल, रोम्बस, सबकी प्रॉपर्टी आपको पता होना चाहिए, होना चाहिए टफ क्वेश्चंस के लिए, अगर बहुत टफ क्वेश्चंस आता है और आपको उसमें दिमाग लगाना है। चलो तो फटाफट थ्योरी देखते हैं ट्रायंगल्स में क्या क्या थ्योरी है आपके क्लास टेंथ में। तो सबसे पहले भैया ट्रायंगल क्या है, उसके टाइप। अब ऑब्वियसली मैं आज पूरे रिविजन में ये चीज मैं नहीं बताऊँगा, हाँ ओरिजिनल लेक्चर में बताता हूँ ट्रायंगल क्या होता है, three sided close figure in a plane, ये सब types, scalene triangle, isosceles triangle, equilateral triangle आपको पता है, क्लास सिक्स से पढ़ते आ रहे हो, क्लास सिक्स में पहली बार था आपका। आते हैं अब what is congruency. Class ninth में आपने पढ़ी थी कि कॉन्ग्रुएंसी क्या होता है। कॉन्ग्रुएंसी मतलब एग्जैक्टली सेम, एग्जैक्ट, ठीक है, एग्जैक्टली सेम।
Exactly same.
कोई दो चीज एग्जैक्टली सेम, एग्जैक्टली सेम मतलब ये अगर एक के ऊपर एक रखें तो पूरा कोइंसाइड हो जाए, पीछे वाला ना दिखे, उसको बोलते हैं एग्जैक्टली सेम। एकदम शेप भी सेम और साइज भी सेम, दोनों चीज सेम होना चाहिए, शेप भी और साइज भी। अगर शेप और साइज दोनों एकदम बराबर है, एकदम सेम है, एकदम इक्वल है, एग्जैक्टली इक्वल है, तो अपन क्या बोलेंगे दो फिगर को कॉन्ग्रुएंट। मेरे को एक बात बताओ, क्या एक सर्कल और एक स्क्वायर कभी कॉन्ग्रुएंट हो सकते हैं? अरे भाई उनका तो शेप ही सेम नहीं है, साइज कहां से सेम होगा?
समझ रहे हो, है ना? तो दो सर्कल आपस में कॉन्ग्रुएंट हो सकते हैं, दो स्क्वायर कॉन्ग्रुएंट हो सकते हैं, क्या एक स्क्वायर और एक रेक्टेंगल कभी कॉन्ग्रुएंट हो सकते हैं? नहीं। तो सबसे पहली बात, अगर कॉन्ग्रुएंट होना है तो सेम फिगर होना चाहिए। एक स्क्वायर स्क्वायर के साथ कॉन्ग्रुएंट हो सकता है, कब? जब दोनों का साइड क्या हो, इक्वल। एक सर्कल दूसरे सर्कल से कॉन्ग्रुएंट हो सकता है, कब? जब दोनों का रेडियस इक्वल हो। खैर, अब कॉन्ग्रुएंसी में और ज्यादा डेप्थ में नहीं उतरेंगे, क्यों? क्योंकि वो नाइन्थ का है, नाइन्थ का रिवीजन करने का है तो टेंथ खत्म है ना, तो अब टेंथ में आ जाते हैं अपन। अब कॉन्ग्रुएंसी और नाइन्थ का बस अच्छा एक थोड़ा सा शॉर्टकट में एक बार और देख लेते हैं बस क्या चीज। नाइन्थ में अपन ने पढ़ा था कोई भी दो ट्रायंगल को अगर अपन को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है तो चार क्राइटेरिया थे। एक तो था S S S, side side side, इसके तीनों साइड को इसके तीनों से बराबर कर दो, ये इसके, ये इसके, ये इसके, है ना। तो अपन ने बोल दिया था कि भैया अगर तीनों साइड आपस में बराबर हैं, एक ट्रायंगल और दूसरा ट्रायंगल, उसके सारे करस्पॉन्डिंग साइड्स क्या हैं, इक्वल, तो दोनों ट्रायंगल क्या कहलाएँगे, कॉन्ग्रुएंट। नेक्स्ट था एंगल साइड एंगल या एंगल एंगल साइड। कोई भी दो ट्रायंगल है, आपने कोई भी दो एंगल प्रूफ किया इक्वल आपस में और एक साइड, तो दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएँगे, कॉन्ग्रुएंट। कॉन्ग्रुएंट मतलब एग्जैक्टली सेम, ठीक है।
Side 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 angle भी
और एक है साइड एंगल साइड, कोई दो साइड और उनके बीच का ही एंगल। एक्चुअल में आप कोई भी एंगल करोगे ना तब भी कॉन्ग्रुएंट होता है, लेकिन एनसीईआरटी में नहीं दिया इसलिए नहीं पढ़ते, है ना, ठीक है। साइड एंगल साइड ही पढ़ते हैं कि दो साइड और उनके बीच का एंगल। मान लो ये ये दोनों साइड को आपने किसी और दो साइड से इक्वल प्रूफ किया और उनके बीच वाले एंगल को इक्वल प्रूफ कर दिया, तो साइड एंगल साइड बोलते हैं। लेकिन साइड साइड एंगल भी होता है, लेकिन आपके सिलेबस में नहीं है। लास्ट है आर एच एस। एक्चुअल में ये साइड साइड एंगल ही है, देखो एच एस साइड और एक एंगल, साइड साइड एंगल ही है, लेकिन उसको स्पेशल नाम से दे दिया R H S. R H S को आप साइड साइड एंगल भी मान सकते हो। अब हो क्या रहा है, कोई दो राइट एंगल ट्रायंगल के लिए, ये किसके लिए, दो राइट एंगल ट्रायंगल। अगर दो राइट एंगल ट्रायंगल है तो एक एंगल तो इक्वल हो ही गया। अब आप बस हाइपोटेनियस को इक्वल प्रूफ कर दो और दोनों में से कोई भी एक साइड को, तो दोनों ट्रायंगल आपस में क्या हो जाएँगे, कॉन्ग्रुएंट। और इसको बोलते हैं अपन आर एच एस क्राइटेरिया। ये पूरा नाइन्थ में पढ़े थे कॉन्ग्रुएंसी, अब टेंथ में पढ़ना है सिमिलैरिटी। नाइन्थ में क्या पढ़े थे और नाइन्थ में क्या पढ़ना है, टेंथ में क्या पढ़ना है, सिमिलैरिटी।
कॉन्ग्रुएंसी।
अब टेंथ में आपको पढ़ना है सिमिलर फिगर। सिमिलर मतलब एक जैसे, शेप सेम, साइज नहीं। बात समझ में आया? शेप एकदम सेम होना चाहिए लेकिन साइज सेम ना हो तो भी चलेगा। तो अगेन यहाँ पर भी वो क्वेश्चन वैलिड है, क्या एक स्क्वायर और एक सर्कल कभी भी सिमिलर हो सकते हैं? सिमिलर तो सेम, हाँ दो सर्कल हमेशा सिमिलर होंगे, हमेशा। भाई दो सर्कल कैसे भी बनाओ, छोटा या बड़ा, कैसे का, कितने भी रेडियस का बनाओ, हमेशा सिमिलर, शेप एकदम सेम है। इसको बड़ा करने में ये, इसको छोटा करने में ये मिल जाएगा, तो ये क्या होगा, सिमिलर फिगर। समझ में आया सिमिलर फिगर क्या होता है? सबको चमक गया सिमिलर फिगर क्या होता है? सिमिलर फिगर मतलब शेप एकदम सेम, छोटे वाले को बड़ा करो तो बड़े के बराबर बन जाए, बराबर बड़े वाले को छोटा करो तो छोटे के एग्जैक्टली सेम बन जाए।
उसको बोलते हैं सिमिलर फिगर। तो two circles are always similar, true. Two squares are always similar, true. दो स्क्वायर हमेशा सिमिलर होंगे, एकदम एक जैसे। Two rectangles are always similar, false. दो रेक्टेंगल जरूरी नहीं है सिमिलर हो। एक देखो, एक ये रेक्टेंगल और एक ये रेक्टेंगल, दोनों रेक्टेंगल है, दोनों रेक्टेंगल है, दोनों सिमिलर है क्या? नहीं, है ना, ठीक है। तो दो रेक्टेंगल जरूरी नहीं है कि सिमिलर हो। क्या इसको मैं ये बना सकता हूं बड़ा करके? इसको मैं अगर बड़ा करूंगा तो इसका लेंथ भी और बढ़ेगा, विड्थ भी और बढ़ेगा, तो शेप दिख ही नहीं रहा ना भैया कि दोनों का शेप एक जैसा नहीं है। तो वैसे यहां पर और अगर देखेंगे, देखो ये दोनों सिमिलर फिगर एकदम एग्जैक्टली सेम दिख रहे हैं। अब बाकी तो आप एग्जैक्ट मेजर करने के बाद ही बता पाओगे, है ना। अब देखो जैसे ये दोनों सिमिलर है, तो एक विशेष बात देखो, four by eight, one by two, one by two, one by two, five by ten, one by two, six by twelve, one by two. तो एक्चुअल में क्या है, आपने खाली उसको इनलार्ज किया ना, तो हर डायमेंशन बराबर टाइम्स बढ़े, है ना। और इसी को बोलते हैं स्केल फैक्टर। क्या बोलते हैं? स्केल फैक्टर। मतलब मान लो आपने चार गुना कर दिया इमेज को, तो लेंथ भी चार गुना, विड्थ भी चार गुना, जो जो डायमेंशन है सब चार गुना हो जाएगा, सब कुछ चार गुना हो जाएगा। तो ये जो चार गुना फोर टाइम्स हुआ ना, इसको बोलेंगे स्केल फैक्टर। क्या बोलेंगे? बात समझ में आई? आगे अब देखो, क्या ये ताजमहल और ये ताजमहल दोनों सिमिलर हैं? नहीं भैया, ये चिप, चिपट गया इधर है ना, चिप, चिपक गया थोड़ा सा, पास बन गया है। चलो, क्या ये और ये सिमिलर है? हाँ, इसी को थोड़ा छोटा करेंगे तो ये बन जाएगा, या इसको बड़ा करेंगे तो ये बन जाएगा, इसको बड़ा करेंगे तो ये नहीं बनेगा। ये दोनों आपस में सिमिलर है, हाँ, ये दोनों सिमिलर है, ये दोनों सिमिलर है, ये नहीं है और ये नहीं है। बात समझ में आई? आगे फटाफट एकदम बिना किसी देरी के एकदम फटाफट करेंगे, है ना। Two rectangles are always similar, false. One square and one triangle, false, हो ही नहीं सकता। Two triangles are always similar, false. अरे भाई कैसे भी ट्रायंगल बोला है भैया, इक्विलेटरल ट्रायंगल नहीं बोला है, है ना। Two circles are always similar, true, है ना। Two parallelograms are always similar, false. दो पैरेललोग्राम जरूरी नहीं सिमिलर हो। ये एक पैरेललोग्राम है, ये एक पैरेललोग्राम है, ये एक पैरेललोग्राम है, सिमिलर है, एक जैसा शेप दिख रहा है क्या? क्यों? तो false. Two circles are always similar, ये दो बार लिखा गया है।
दो दो कोई बात
चलो, two rhombus are always similar,
दो दो
false. अरे भैया रोम्बस में
ट्रायंगल
एंगल्स जरूरी नहीं। ये देखो, ये एक रोम्बस,
आप तो उसको दूसरे प्लेन में ही बना दिए भैया।
कहाँ है दूसरे प्लेन में? एक ही प्लेन में तो है, बस एंगल अलग है। तो दो रोम्बस हमेशा सिमिलर नहीं होते हैं, फॉल्स। ठीक है, all congruent figures are similar, true. अरे भाई कॉन्ग्रुएंट मतलब एग्जैक्टली सेम है, शेप और साइज तो सेम तो सेम होगा ही, true. All similar figure are congruent, बहुत बढ़िया। आगे व्हाट इज सिमिलर, अब पूरा पढ़ लिया, आपका सवाल आ रहा है व्हाट इज सिमिलर फिगर, नहीं बताऊंगा मैं, चलो। हाँ एक बात याद रखना, अगर दो फिगर सिमिलर हैं तो आप छोटे वाले को बड़ा करोगे तो एग्जैक्टली बड़े के जैसा बन जाएगा, बड़े वाले को छोटा करोगे तो एग्जैक्टली छोटे वाले के जैसा। ठीक है, अब क्या बोला भैया यहाँ, हाँ सबसे इंपॉर्टेंट बात पूरे चैप्टर की, अगर कोई दो फिगर सिमिलर हैं, याद रखना, अगर कोई दो फिगर सिमिलर हैं, कैसे भी फिगर हो, जरूरी नहीं सिर्फ ट्रायंगल, भले ही चैप्टर का नाम है ट्रायंगल है ना, कैसा भी फिगर सिमिलर है, मान लो ये और ये सिमिलर है, A B C D
ये सिमिलर सिमिलर तो नहीं है।
F G H I, E को खा लिया हूं मैं, है ना। अब अगर मैं बोलूं कि भैया A B C D is similar to F G H I, अगर मैं ये बोलता हूं, ठीक है, तो अगर कोई भी दो फिगर सिमिलर है तो सारे करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होंगे, ये मैं बता रहा हूं ना। अगर दो फिगर को आपने सिमिलर प्रूफ कर दिया तो आप एकदम कॉन्फिडेंट के साथ ये बात कह सकते हैं कि सारे करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होंगे, इक्वल। ए का करस्पॉन्डिंग एफ, तो A is equal to angle F, angle B is equal to angle G, angle C is equal to angle H और angle D is equal to angle. बात समझ में आई? और एक बात और कह सकते हो आप लोग, क्या कह सकते हो, अगर कोई दो फिगर सिमिलर हैं तो सारे करस्पॉन्डिंग एंगल्स तो इक्वल होंगे और सारे करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो इक्वल होगा, और उसी रेशियो को अपन बोलते हैं स्केल फैक्टर। क्या बोलते हैं? इसका मतलब यहां पर देखो, A B by F G is equal to B C by G H is equal to C D by H I is equal to D A by I F. बात समझ में आई? यस। तो बस यही याद रखना है, पूरा चैप्टर समाप्त है ना। थोड़ा सा है, बातें करेंगे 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 बातें, है ना, भावनाओं में मत भाव करो, है ना, सॉरी वर्ड्स में मत जाया करो, भावना भावनाएं समझा करो। देखो अगर कोई दो फिगर सिमिलर हैं तो सारे करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होंगे, कितने, अब ट्रायंगल की बात करें तो कितने एंगल? तीन। और ट्रायंगल की बात करें तो कितने साइड्स? तीन। तो छह चीजें हैं, तीन साइड्स और तीन एंगल्स। तो तीनों साइड का रेशियो इक्वल और तीनों एंगल्स आपस में इक्वल, जब भी सिमिलर सिमिलर होंगे दो दो ट्रायंगल तो। बात समझ में आई? अब अब ये तो हो गया प्रॉपर्टी, यूज कर सकते हैं ना। सोचो छह चीज एक बार में इक्वल हो जा रही है, मतलब तीन चीज इक्वल हो जा रही है और तीन का रेशियो इक्वल हो जा रहा है, यस और नो? तो ये यूज आ सकता है प्रॉपर्टी। अब ये प्रॉपर्टी यूज करने के लिए दो फिगर को सिमिलर बनाना भी तो पड़ेगा। तो दो फिगर को सिमिलर कैसे बनाते हैं, इसके तीन क्राइटेरिया है, है ना? वो तीन क्राइटेरिया आपको याद होने चाहिए। जैसे हाँ, यहाँ क्या था, कुछ था क्या काम का? हाँ, ये तो मैं बता दिया, सारे करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होंगे और सारे करस्पॉन्डिंग साइड सेम रेशियो में होंगे या सेम प्रोपोर्शन में होंगे। रेशियो इक्वल को प्रोपोर्शन बोलते हैं, सेम प्रोपोर्शन में होंगे। जैसे देखो ये टू बाई थ्री और वन बाई टू बराबर है क्या? नहीं, तो ये सिमिलर नहीं है। सिक्स, अच्छा इसका विड्थ ले रहा हूं तो इसका भी विड्थ लूंगा, ठीक है। सिक्स बाई नाइन और ट्वेल्व बाई एटीन क्या बराबर है? Two by three, two by three. तो ये दोनों फिगर आपस में सिमिलर है। बात समझ में आई? तो सिमिलैरिटी देखने के लिए, और हाँ एंगल भी देखो, खाली साइड देखने से नहीं होता, अगर इसका एंगल अलग इसका एंगल अलग तो नहीं होता सिमिलर। इसका भी सारे 90, इसके भी सारे 90, तो सारे एंगल्स भी इक्वल और साइड का रेशियो भी इक्वल, तब आप क्या बोल सकते हो कि ये दोनों फिगर क्या है? Similar. Is that clear? Is that clear? पक्का? आगे बढ़ते हैं। अब सिमिलर ट्रायंगल्स, अब ट्रायंगल्स में आ गए। ट्रायंगल को सिमिलर कब होगा? वही सेम चीज बार बार बोल रहे हैं अपन, सारे करस्पॉन्डिंग एंगल एंगल्स इक्वल हो और सारे करस्पॉन्डिंग साइड सेम प्रोपोर्शन में हो, है ना। बट अब क्या इतनी सारी चीज प्रूफ करें क्या, सारे एंगल इक्वल और सारे साइड इक्वल? कुछ कम करेंगे तब भी काम चल जाएगा। तो उसी को अपन बोलते हैं क्राइटेरिया, ठीक है। अब हाउ टू रिप्रेजेंट, पहले क्राइटेरिया पढ़ने से पहले ये देख लेते हैं ना, डायरेक्टली ज्ञान फ्रॉम कृष्ण जी क्या कहना चाह रहे हैं। नाम लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नाइन्थ में भी बताया था, है ना। नाइन्थ में जब कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स था, वो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स जब बता रहा था तब मैंने, मैंने आपको बताया था। अरे तो अभी तो बताया था जब ये चैप्टर पढ़ा रहा था कि नाम लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत सही नाम लिखना। मान लो जैसे दो ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल ये है, है ना, और एक ट्रायंगल आपका ये है, मान लो, ठीक है, A B C H I J, ठीक है। अब एक बात बताओ, अगर मैं लिखना हूं B A C is similar to triangle B A C, अब नाम बहुत सही लिखना जरूरी है। अब देखो अगर मैं बोल दूं कि ये साइड इसके बराबर है, ये साइड इसके बराबर है और ये साइड इसके बराबर है, तो नाम लिखो कि ट्रायंगल बी ए सी किस ट्रायंगल का के सिमिलर होगा। अब यहां पर आप कुछ भी नाम नहीं लिख सकते कि सर कुछ भी लिख दो ना, एच आई जे या जे एच आई या I H J, समझ रहे हो, कुछ भी नहीं लिख सकते। नाम सही होना जरूरी है। क्यों? क्योंकि ये नाम बहुत कुछ बताएगा आपको, करस्पॉन्डिंग एंगल्स बताएगा, करस्पॉन्डिंग साइड्स बताएगा। नाम में गड़बड़ी मतलब पूरा गड़बड़ी। समझ में आ रहा है क्या? पक्का।
चलो अब देखो ए बी के करस्पॉन्डिंग कौन है? एच आई। मैंने कहां से चालू किया? बी से चालू किया, और मैं किसके तरफ जा रहा हूं? ए के तरफ, मतलब ये वाले साइड की तरफ। ये वाला साइड कौन सा? ये है। तो अगर मैं यहां पर आई से स्टार्ट करूंगा तो मेरे को किधर जाना है? एच के तरफ, आई एच। अब बचा कौन? जे। आप कुछ और नहीं लिख सकते, आपको बहुत प्रॉपर नाम लिखना पड़ेगा। और चेक भी कर सकते हो क्या एंगल बी एंगल आई के बराबर है? हाँ ये वाला, ये दोनों साइड के बीच का है, ये आई भी इन दोनों के बीच का है, हाँ ठीक है, दोनों सेम साइड के। एंगल ए किसके बराबर? एच। एंगल सी किसके बराबर? जे। बात समझ में आई? तो नाम लिखना बहुत जरूरी है। क्या आप लिख सकते हैं? लिख सकते हैं, ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, this triangle is similar to this triangle. बात समझ में आई? और नाम बहुत जरूरी है, B A is equal to I H, A C is equal to H J. बात समझ में आई? डायरेक्ट नाम बताता है, इसका पहला दो ले रहे हो तो उसका भी पहला दो है। देखो B A, B A is equal to H I है, समझ में आया? तो नाम कुछ भी नहीं लिख सकते, नाम आपको प्रॉपर लिखना पड़ेगा। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। क्या दोनों गिवन फिगर सिमिलर है? तो सबसे पहले एंगल तो सारे 90 हैं, बस रेशियो देखना है। आ, ये भी रेक्टेंगल ही है, तो बस लेंथ और यहां पर ये लेंथ एट बाई फोर, विड्थ और ये विड्थ फाइव बाई टू पॉइंट फाइव, ये भी आ रहा है टू, ये भी आ रहा है टू, तो ये दोनों सिमिलर है। नाउ नेक्स्ट क्राइटेरिया लास्ट में आएगा मेरे को लगता है।
मैम ये रिवीजन करवा रहे हो कि ये चैप्टर पहली बार करवा रहे हो?
रिवीजन
यहाँ पे रिवीजन लग नहीं रहा है।
पहली बार वाला लग रहा है और स्पीड बढ़ा देते हैं, क्या जा रहा है।
हाँ।
चलो थ्योरम वन,
अब भैया अब थोड़ा धीरे करना पड़ेगा, पहले थे
नहीं नहीं ज्यादा एक्साइटेड हो गया।
चलो थ्योरम वन, बीपीटी या फिर थेल्स थ्योरम, दोनों बोलते हैं इसको, ठीक है। बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम या थेल्स थ्योरम, एनसीईआरटी में कुछ नहीं लिखा है, ठीक है। मिड पॉइंट थ्योरम क्यों लिखोगे? मिड पॉइंट थ्योरम नाइन्थ में था स्पेसिफिकली, जब वो बराबर बराबर था, यहाँ बराबर नहीं बोल रहे हैं, यहाँ रेशियो इक्वल बोल रहे हैं।
मेरा एक सवाल था ना, अगर प्रूफ करने के लिए दे दिया जाए कि एक ट्रायंगल है जिसमें क्या बोलते हैं एक साइड दूसरे साइड के पैरेलल है, मतलब लाइन ड्रॉ की है, तो प्रूफ करो कि क्या बोलते हैं रेशियो सिमिलर इक्वल है ना, नहीं तो हम मैं एंगल एंगल रूल लगा कर सकता हूँ सिमिलर करके उसके बाद, हाँ है ना,
हाँ तो दिया तो एनसीईआरटी में, कर सकते हो, कुछ नहीं बोला तो। हाँ चलो इधर देखो, अब इधर देखो,
या फिर या फिर या फिर प्रूव थेल्स लॉ।
तू चुप है।
पहले कंप्लीट कर लेते हैं। इधर देखो A B C D E, ठीक है। आपको क्या बोला, सिंपल सी बात। अब यहां पर अभी रिवीजन चल रहा है तो मैं प्रूफ वगैरह तो कुछ नहीं करने वाला हूं, डायरेक्ट आपको जो याद रखना है वो बता रहा हूं। कभी भी ट्रायंगल में कोई भी लाइन अगर आप पैरेलल ड्रॉ कर रहे हो ट्रायंगल की किसी एक लाइन से, ट्रायंगल की किसी भी एक साइड से, मान लो ये एक साइड है, इसके पैरेलल आप कोई भी लाइन ड्रॉ कर रहे हो कि वो दो लाइन को और कट करे, तो जो कट करेगी बाकी, ब-, बची हुई दोनों लाइन को सेम रेशियो में करेगी, मतलब this by this equal to this by this. अगर ये एम इज टू एन है तो ये भी एम इज टू एन होगा। बात समझ में आई? किसी भी ट्रायंगल पे किसी भी एक साइड के पैरेलल लाइन ड्रॉ करो तो बची हुई दोनों साइड को इक्वल रेशियो में कट करेगी। इजी है, इजी है एकदम। चलो इसके ऊपर क्या क्वेश्चन है, वो प्रूफ करने के लिए जगह था, प्रूफ मैं कर नहीं रहा हूं, है ना। अच्छा दूसरा इसका उल्टा वाला भी देख लेते हैं, inverse of basic proportionality theorem. उल्टा, अगर कोई लाइन दो साइड्स को इक्वल रेशियो में डिवाइड कर रही है तो वो तीसरे से क्या होगी, पैरेलल। बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम क्या बोलता है कि अगर पैरेलल है तो बराबर रेशियो में डिवाइड करेगी। उल्टा क्या बोलता है, अगर बराबर रेशियो में डिवाइड कर रही है तो पैरेलल होगी। ठीक है क्या?
हाँ।
खड़े हो जाओ, हम्म, खड़े रहो तुम इधर जाओ। आगे अब देखो, आपको बोल दिया कि भैया ये इसके पैरेलल है, तो प्रूफ करो AD by AB is equal to AE by AC. अब कैसे करोगे? आपको साफ साफ समझ में आ रहा है ये इसके पैरेलल दिया हुआ है, मतलब भाई बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम लगेगी। क्या इतना दिमाग में नहीं चल सकता क्या?
एक बार एकदम सीक्वेंस दिखा।
सीक्वेंस में लिख के दिखा देते हैं। आपको क्या गिवन है कि भैया एक साइड ट्रायंगल की एक साइड से एक लाइन पैरेलल है, तुरंत दिमाग में चमकना चाहिए कि अरे भाई ये किसका प्रॉपर्टी है, बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। तो बाई बीपीटी, बाई बीपीटी आप डायरेक्ट क्या लिख सकते हो, AD by DB is equal to AE by EC. A line parallel to one side of a triangle bisect the other two side in the same ratio. ये पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, बीपीटी लिख दोगे तो भी चलेगा, है ना। बाकी अपने स्कूल के टीचर से एक बार और पूछ लेना इतने में मार्क्स दोगे कि नहीं, ठीक है।
तो ऐसे ही लिखते हैं बीपीटी
अब मैं, मैं अब क्या चाहता हूं, मेरे को एडी को किससे कंपेयर करना है, पूरा एबी, ठीक है। तो मैं इसको इन्वर्स कर रहा हूं। इन्वर्स क्यों कर रहा हूं, क्योंकि मेरे को चाहिए कि भाई एडी साफ सुथरा अपना सलामत रहे, है ना, बस दूसरा वाला ऐड हो, तो इसलिए मैं इसको वो कर रहा हूं, रेसिप्रोकल कर सकता हूं। तो मैंने क्या कर दिया, DB by AD is equal to EC by AE, लिख देना रेसिप्रोकल कर रहे हो, ठीक है।
माइनस दोनों तरफ माइनस
अब दोनों साइड क्या कर दूं, प्लस वन।
प्लस क्यों कर रहे हो, माइनस करते थे।
अरे पूरे से आधा निकलना था तो माइनस करते थे, अभी अपन को क्या करना है, ये आधे से पूरा चाहिए ना, एडी बाई डीबी है, अब मेरे को क्या चाहिए, AD by AB, add करना है दोनों को, न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर ऐड करना है, तो दोनों को ऐड करने के लिए क्या करूंगा, प्लस वन। याद रखना किसी भी फ्रैक्शन में प्लस वन कर दोगे ना तो ऊपर में न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, ऐड।
देखिए, रुकिएगा ना, नहीं, नहीं, हो गया, हो गया।
अब थोड़ा पांच मिनट शांत रहे, है ना। अब ऐड कर दूंगा ऊपर में, AD by DB upon AD is equal to EC plus AE by AE. LCM ले लिए, टेकिंग एलसीएम लिख देना ब्रैकेट में, और अगर एकदम अच्छे से लिखना है टेकिंग एलसीएम, है ना। AD by DB, AD by DB पूरा एबी बन गया, और AE by AE plus EC क्या बन गया, एसी आ गया, प्रूफ हो गया जो प्रूफ करना था। AB by AD is equal to AC by AE, reciprocal कर दो, यही प्रूफ करना था।
इसमें थोड़ी ना दिया है कि पैरेलल मिड पॉइंट में है वो।
मिड पॉइंट माना भी कौन,
तो देखिए एडी प्लस डीबी ना, तो एबी कैसा हुआ फिर?
देख कैसा सवाल।
ये एक लाइन है, बीच से तोड़ दी है, कहीं से भी तोड़े हो, ये प्लस ये पूरी लाइन नहीं बन रही। कॉमन सेंस, घर छोड़ के आए हो।
अरे क्या हो गया है? तो भी नींद आ रही है।
अभी एक सवाल था, है ना, बैठ जाओ बैठ जाओ, कि प्रूफ करो कि भैया ये इसके पैरेलल है तो ये बाई ये इक्वल टू ये बाई ये, तो इसमें कंस्ट्रक्ट करना पड़ेगा एक लाइन, ट्रायंगल चाहिए ना, पैरेलल बोल दिया मतलब बीपीटी लगेगा, यस और नो। अब देखो ये ट्रायंगल में देखो बीपीटी लगाओगे तो this by this equal to this by this, अब इस ट्रायंगल में बीपीटी लगाओगे तो this by this equal to this by this, prove हो गया। समझ में आया? तो थोड़ा सा दिमाग और थोड़ा सा एनसीईआरटी के क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे आपको। लास्ट चैप्टर का last criteria for similarity of triangles, दो ट्रायंगल को सिमिलर प्रूफ करना है। अब ऑब्वियसली आप तीन साइड का रेशियो और तीन एंगल्स को इक्वल प्रूफ नहीं करोगे। यहाँ पर सिर्फ तीन क्राइटेरिया हैं, जैसे कॉन्ग्रुएंसी में चार क्राइटेरिया थे, यहाँ पर कितने क्राइटेरिया हैं? तीन क्राइटेरिया हैं। कौन कौन से? सबसे पहला है एंगल एंगल क्राइटेरिया, ठीक है, क्या है? एंगल एंगल क्राइटेरिया, या इसको एंगल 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 क्राइटेरिया भी बोलते हैं। किसी भी दो ट्रायंगल में कोई भी दो एंगल को खाली इक्वल प्रूफ कर दो। अब यहाँ दिमाग लगाना पड़ेगा, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो सकते हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल हो सकते हैं, सब इक्वल होते हैं ना, vertically opposite angle equal, alternate interior angle equal, सारी प्रॉपर्टीज जितने हैं, alternate interior angle, vertically opposite angle, corresponding angles, corresponding angles ये और ये क्या होते हैं? करस्पॉन्डिंग एंगल्स इक्वल होते हैं, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल होते हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं। बात समझ में आई? और एक और बात, एक और बात बस याद रखना, अभी अचानक से याद आई तो बता दूं, ये एक्सटीरियर एंगल है, exterior angle equal to sum of interior opposite angles. ये सारी प्रॉपर्टीज याद रखना, क्या पता क्या काम आ जाए इक्वल प्रूफ करने के लिए। समझ में आ रहा है? देखो भैया, अगर दिमाग घर में छोड़ के जाओगे तो नहीं बनेगा इस चैप्टर का क्वेश्चन, है ना, तो दिमाग अपने साथ लेकर के जाना है। अब देखो किसी भी दो ट्रायंगल में मान लो ये एंगल इसके इक्वल प्रूफ कर दिया मैं और ये एंगल इसके हो गया सिमिलर, बस बस दो एंगल, कोई दो ट्रायंगल में कोई दो एंगल को आपस में क्या प्रूफ कर दो, इक्वल, बस दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे, सिमिलर। अब अगर कोई दो ट्रायंगल सिमिलर हो गए तो सारी प्रॉपर्टी वैलिड है, फिर आप करते रहो this by this equal to this by this, खेलते रहो साइड्स के साथ, है ना। नेक्स्ट साइड एंगल साइड, मान लो कोई दो ट्रायंगल है, मैंने प्रूफ कर दिया this by this equal to this by this, दो साइड और उनके बीच का एंगल, उनके बीच का एंगल मैंने क्या प्रूफ कर दिया, इक्वल, एंगल को प्रूफ कर दिया इक्वल, और साइड्स का रेशियो क्या किया, इक्वल। साइड्स को इक्वल प्रूफ नहीं किया, साइड्स का रेशियो इक्वल प्रूफ किया। बात समझ में आई? तो इसको बोलते हैं साइड एंगल साइड क्राइटेरिया। याद रखना यहां पर एंगल साइड एंगल कुछ नहीं होता, क्योंकि एक अकेले साइड का रेशियो किससे इक्वल करोगे, तो ये नहीं होता है। यहां पर क्या होता है, एक तो एस एस ए ए, एक एस ए एस, और एक है साइड साइड साइड। क्या है एक और साइड साइड साइड, हो सकता है ये ऊपर नीचे लिखा गया हो, है ना। एक है साइड साइड, मतलब this by this equal to this by this equal to this by this, सारा रेशियो इक्वल कर दो तो ये हो जाएगा साइड साइड साइड, वो ऊपर नीचे लिखा सकता है।
बस अब कुछ क्वेश्चंस करने हैं अपन को और फिर काम खत्म, चैप्टर खत्म पूरा का पूरा, है ना। चलो अब देखो ये दो ट्रायंगल हैं, आपको बोल दिया कि भैया ये इसके पैरेलल, प्रूफ करोगे ये दोनों सिमिलर हैं। कोई भी दो एंगल इक्वल प्रूफ करने होते हैं भाई। एक तो साफ साफ क्वेश्चन चिक चिक के बोल रहा है वर्टिकली अपोजिट एंगल इक्वल, और दूसरा ये दोनों लाइन पैरेलल बोला है तो ये ट्रांसवर्सल लाइन हो गई, तो ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, दो angle equal,
हाँ।
angle angle
angle angle similar हो गए। इजी है कि नहीं?
है।
इजी है कि नहीं?
हाँ कुछ
फाइंड एंगल पी,
भी एक तो गायब मेरे को
सिक्सटी।
हाँ समझ गया।
एंगल नहीं दिया मेरे को
वन सिक्सटी है ना वो?
थर्टी होगा, थर्टी होगा।
एंगल नहीं दिया मैं,
चीज अब नहीं दिए मेरे को।
वन ट्वेंटी होगा।
चालीस फोर्टी होगा। लेकिन आप कुछ चीज गलत दिए हैं।
हो गया।
फोर्टी होगा फोर्टी।
लो
अस्सी होगा।
हाँ अब सही है।
चालीस आंसर है। चालीस आंसर।
फोर्टी।
हाँ बाकी
चलो अब इसको इज्जत से कैसे करोगे? आपने तो कर दिया कि भैया 60 प्लस 80 कितना हो रहा है
वन फोर्टी।
140, तो ये होगा 40 क्योंकि सम ऑफ 180, और ये 40 तो ये भी 40। चलो इसको 40 निकालने के लिए आपको कुछ प्रूफ करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अब इसको भी आप 40 कैसे बोल रहे हो, तो दोनों को सिमिलर प्रूफ करना पड़ेगा। तो आप ये देखो, this by this 3.8 upon 7.6 is equal to this by this 3 root three by six root three, cut गया 1 बाई टू, ये भी 1 बाई टू इक्वल है, दो साइड्स इक्वल और उनके बीच का एंगल भी इक्वल, तो आपको लिखना पड़ेगा by side angle side, triangle B A C is similar to triangle R Q P, ठीक है।
bye
फिर आप बाई सिमिलर ट्रायंगल प्रॉपर्टी बोलोगे angle C is equal to angle P, तो angle P is equal to angle C, और एंगल सी कितना था 40 डिग्री। बात समझ में आई? तो पहले आपको प्रूफ करना पड़ेगा कि सिमिलर है, उसके बाद ही ना उसकी प्रॉपर्टी यूज करोगे कि सारे करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होंगे इक्वल।
बन जाएगा।
अच्छा और क्वेश्चंस है नहीं इसमें, डाला ही नहीं हूं अभी मैं, ठीक है। इसमें मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस नहीं डाले हैं, बाद में करा दूंगा फिर से। वैसे भी मैंने अभी पूरी आपकी टाइपिंग के लिए दे दिया है पूरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है ना टिक करके, तो जनवरी फरवरी में तो खाली पूरे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, टेस्ट, मार पिटाई है ना, तो चट चट याद कराना है, पास लाना है, ठीक है।
भैया बायो पढ़ा दूंगा।
चलो तो इसी के साथ ये पूरा का पूरा चैप्टर आपका ट्रायंगल हो गया है रिवीजन। अगर आपको कोई और पर्टिकुलर टॉपिक पूरे class 10th का चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए Sourabh Sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।
नहीं लग।